अस्सलाम वालेकुम। Introduction to Public Administration management का ये नाइनटीन्थ लेक्चर है। एटीन्थ लेक्चर में जो हमने बात की थी वो हमने Planning को डिफ़ाइन किया था, उसके कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया था और हमने उसकी तीन किस्म की डेफिनेशन देने के बाद हमने उसकी types, various types of plans की बात की थी और इन plans का हमने कहा था कि this typology is based on the time horizon on which the plan is made. तो जो हमने लास्ट लेक्चर में uh, बात की थी वो हमने बताया था कि uh, आठ मुख्तलिफ अकसाम हैं plans की और हमने पिछले लेक्चर में छः टाइप्स की बात की थी, उनको एक्सप्लेन किया था और उनके कुछ एग्जांपल्स दिए थे जिनके ज़रिए उसकी वजाहत की थी। आज के लेक्चर नाइनटीन्थ में जो हम मज़ीद Planning के कॉन्सेप्ट को फर्दर एक्सप्लेन करेंगे वो कुछ उसकी आउटलाइन ये है। लेक्चर नाइनटीन्थ में आज हम बाकी दो जो plans की टाइप हैं उनकी बात करेंगे। उसके बाद हम ये डिस्कस करेंगे कि जो Planning है वो एक लॉजिकल और एक रैशनल प्रोसेस है और उसका इंटर रिलेशनशिप Organization से जो है वो क्या है। और फिर हम थोड़ा सा हायरार्की ऑफ आखिर में बात करेंगे कि जो objectives हैं वो किस तरह से Organization में उनकी क्या हायरार्की है। और उसका बताना इसलिए ज़रूरी है कि plans जो चूँकि हमने कहा कि मुख्तलिफ़ टाइम होराइज़न पर बेस्ड होती हैं, तो लिहाजा ये देखना कि मुख्तलिफ़ जो objectives उनकी हायरार्की है वो किस तरह से Organization में और वो किस तरह से बनती है और कौन सी लेवल किस तरह के objectives और plans बनाते हैं। तो जो हमने बात की थी छः टाइप्स ऑफ plans थी जो जिस पे हमने लास्ट लेक्चर में बात की थी, आज हम सातवें टाइप की बात करेंगे और सातवीं जो किस्म है प्लान की वो है प्रोग्राम्स। प्रोग्राम्स क्या होते हैं? Programs are a complex of goal, policies, rules, tasks, procedures, resources to be employed, and programs have a time period and these are for specific purpose. Example आपको दो तरह की दी हुई है, rural support program, employees development program, Tawana Pakistan program. अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ कि प्रोग्राम्स क्या हैं। प्रोग्राम्स जो हैं वो एक ख़ास मकसद के लिए प्लान होती हैं, ये plans की किस्म है और ये एक टाइम पीरियड के लिए, और टाइम पीरियड जो है वो एक लॉन्गर ड्यूरेशन का जो है वो टाइम पीरियड होता है। आपके सामने जो मिसाल दी हुई है कि रूरल सपोर्ट प्रोग्राम, जो लोग दही इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं शायद उनको ये मालूम हो कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ सूबों सूबों में रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स जो हैं वो इम्प्लीमेंट किए गए हैं और वो चल रहे हैं। और उन प्रोग्राम्स का जो ये प्रोग्राम्स हैं जो जिनकी मैं आपको मिसाल दे रही हूँ रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स की, ये प्रोग्राम्स जो हैं इसमें बहुत यानी वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज़ हैं। मिसाल के तौर पर रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स जो हैं वो छोटे किसानों को माइक्रो क्रेडिट यानी कर्ज़े देते हैं, वो मुख्तलिफ़ किस्म की जो है स्किल्स प्रोवाइड करते हैं, तरबियत देते हैं, ट्रेनिंग देते हैं मुख्तलिफ़ स्किल्स में। आ, मिसाल के तौर पे अगर किसी ने पोल्ट्री की जो है वो मुर्गबानी करनी है तो उसकी उनको बाकायदा तरबियत दी जाती है। इसी तरह से छोटे छोटे दस्तकारी के काम हैं उनकी तरबियत दी जाती है। और ये जो रूरल सपोर्ट प्रोग्राम है पाकिस्तान का एक बहुत ही शुमाली इलाकों में रूरल सपोर्ट प्रोग्राम था जो कि तकरीबन 10 साल के लिए उसको इम्प्लीमेंट किया गया। अच्छा, अब हमने बात की कि प्रोग्राम्स जो हैं वो complex of goals, rules, procedures और objectives जो हैं, कॉम्प्लेक्स का मतलब है कि ये तमाम चीज़ें जो हैं एक प्रोग्राम में शामिल होती हैं, यानी उसका एक मकसद होता है, उसमें फिर उसके कोई मेथड्स और सिस्टम्स होते हैं, उसके स्ट्रक्चर्स होते हैं। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है Organization से और प्रोग्राम का कि प्रोग्राम एक ख़ास मकसद के लिए और एक ख़ास टाइम पीरियड के लिए होते हैं। दूसरी जो मिसाल दी है वो तवाना पाकिस्तान प्रोग्राम है। ये भी एक ख़ास मकसद का प्रोग्राम है और इसमें ख़ास तौर पे जो दही इलाके में लड़कियों की तालीम के लिए ये प्रोग्राम हुकूमत ने शुरू किया और इसमें जो है ये फूड यानी खुराक जो है वो दी जाती है स्कूलों में गर्ल चाइल्ड को। तो ये एक ख़ास प्रोग्राम एक ख़ास मकसद के लिए एक ख़ास टाइम पीरियड के लिए है। तो हमने क्या इससे अख़ज़ किया कि प्रोग्राम्स किस तरह की plans होती हैं। प्रोग्राम्स plans हैं जो कि एक जिसमें तमाम बाकी चीज़ें भी शामिल होती हैं, उसके प्रोसीजर्स होते हैं, उसके मकासद होते हैं और ये एक टाइम पीरियड के लिए होता है। तो ये एक किस्म है प्लान की और ये सातवीं किस्म है जिसके लिए हम planning करते हैं।
अब बजट्स जो हैं, बजट्स भी एक तरह की प्लान होते हैं, यानी एक तरह का मंसूबा है Budget भी। अब अगर ये Budget जो है प्राइवेट अदारे के लिए है तो Budget का मकसद है इनकम और उसके एक्सपेंडिचर और प्रॉफिट्स जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर के उस उस Budget में रिफ्लेक्ट होते हैं। तो Budget को जिस तरह से डिफ़ाइन किया गया है, आ, किसी भी टेक्स्ट बुक में ले लीजिए या वैसे भी आप इसको अगर क्या कहते हैं ऑपरेशनल लेवल पे भी डिफ़ाइन करें तो इसकी कुछ यूं इसको हम डिफ़ाइन करते हैं। Budget is a statement of expected results expressed in numerical terms. It is referred to as a numberized plan. Numberized plans यानी इसमें फिगर्स होती हैं, नंबर्स होते हैं। For private sector organization financial operating budget is called a profit plan. तो प्राइवेट सेक्टर के लिए जो है Budget जो है वो क्या होता है, एक प्रॉफिट प्लान है, यानी Budget रिफ्लेक्ट करता है कि एक अदारे को आमदन कितनी हुई, राइट, उसकी इनकम कितनी थी और उसने एक साल के दौरान आमतौर पे बजट्स जो हैं वो आ, वैसे तो जनरल जो टाइम फ्रेम एक Budget का होता है वो साल का होता है, लेकिन कुछ क्वार्टरली ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो क्वार्टरली बजट्स भी बनाती हैं और उसमें अपने हर क्वार्टर का जो प्रॉफिट होता है वो रिफ्लेक्ट करती हैं। सो so, जो प्राइवेट अदारे हैं वो एक्सपेंडिचर और जो प्रॉफिट अर्न किए हैं किसी भी प्राइवेट अदारे ने वो रिफ्लेक्ट करते हैं। So budget is a kind of a plan which reflects that what were the profits of a private organization in a given period of time. लेकिन पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के लिए बजट्स क्या हैं? पब्लिक सेक्टर Organization के लिए बजट्स जो हैं they express the income and the expenditure of the organization. यानी आप यूँ कहें कि इसमें प्रॉफिट, uh, जैसे कि हम uh, हमने बहुत दफ़ा ये बात रिपीट की कि पब्लिक सेक्टर में profit is not the goal, तो इसमें जो Budget रिफ्लेक्ट करता है वो रिफ्लेक्ट करता है कि इनकम क्या है, रेवेन्यूज़ क्या हैं गवर्नमेंट के और इसके एक्सपेंडिचर्स क्या हैं। अगर नेशनल लेवल पर है तो इनकम्स और एक्सपेंडिचर, और इसी तरह से अगर ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे Budget है तो वो अगेन शो करेगा कि इनकम, यूँ कह लीजिए कि बाज़ दफ़ा बहुत से सरकारी अदारों को गवर्नमेंट की तरफ से ग्रांट मिलती है, तो कई अदारे ऐसे होते हैं गवर्नमेंट के जो अपनी इनकम खुद जनरेट नहीं करते हैं और चूँकि वो टैक्स पेयर्स की मनी से जो हम टैक्सेस पे करते हैं, इनकम टैक्स पे करते हैं, सेल्स टैक्स वगैरह देते हैं हुकूमत को, तो वो इन अदारों को चलाने के लिए एक तरह की इनकम होती है। तो गवर्नमेंट से काफ़ी जो गवर्नमेंट के अटैच डिपार्टमेंट्स हैं उनको वो इनकम अपनी जनरेट नहीं करते, लेकिन गवर्नमेंट उनको ग्रांट देती है। तो इस।
ग्रांट को हम कहते हैं उसके रेवेन्यूज़ कह लें। और expenditure of course in running those organization, for example अगर हेल्थ डिपार्टमेंट है तो उसको रन करने के लिए गवर्नमेंट इनकम अर्न नहीं करेगी लोगों से, लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करेगी। तो Budget एक तरह का पब्लिक सेक्टर का जो है वो रिफ्लेक्ट करता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर। लेकिन इसके अलावा पब्लिक सेक्टर Organization में Budget क्या रिफ्लेक्ट करता है, और ये लिखा हुआ है स्लाइड पे, it expresses the effectiveness of the organization in accomplishing its goals and objectives. यानी ये रिफ्लेक्ट करता है कि आया अदारे ने जिन मकासद के लिए वो अदारा बना है क्या उसने वो अचीव किए हैं या नहीं, यानी अपने मकासद पूरे किए हैं उस साल में या उस क्वार्टर में या नहीं किए हैं। तो बजट्स जो है वो फेडरल बजट्स भी हो सकते हैं, प्रोविंशियल Budget भी हो सकते हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल के Budget भी होते हैं। और ये बजट्स क्या एक्सप्रेस करते हैं? The policies of respective governments in providing public services. यानी ये बजट्स पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के रिफ्लेक्ट करते हैं कि गवर्नमेंट किन पॉलिसीज़ को परसू करे, यानी जहाँ पे गवर्नमेंट ज़्यादा स्पेंड करेगी जिन अपने अदारों पर, जिन अपने महकमों पर, तो उससे ये बात ज़ाहिर होगी कि हुकूमत की जो ज़्यादा एम्फसिस है या रुझान है या प्रेफरेंस है वो इन अदारों की तरफ है। अगर हुकूमत तालीमी अदारों पे ज़्यादा पैसा खर्च करती है तो इसका मतलब है कि हुकूमत तालीम को फ़रोग़ देना चाहती है। तो ये फ़र्क है Budget पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर के Budget में, और ये फ़र्क इसको भी रिफ्लेक्ट करता है कि Budget एक तरह की प्लान है और गवर्नमेंट की मनसूबाबंदी कि वो कहाँ से अपने अखराजात जो है, इनकम जो है वो जनरेट करेगी और कहाँ पर उस इनकम को स्पेंड करेगी। तो ये Budget एक प्लान है जो कि सालाना, आमतौर पे सालाना होता है, इसकी ड्यूरेशन एक साल होती है और ये एक साल का Budget गवर्नमेंट की plans को रिफ्लेक्ट करता है। अब हमने ये चीज़ देखनी है कि जो Planning है, हम जब हमने बात की कि Planning जो है एक इंडिविजुअल लेवल पर भी होती है और ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पर भी होती है, तो हमने ये देखना है कि Planning तो हम करते हैं, यानी all the time when individuals are planning they are sort of thinking, they are reflecting कि हम रिसोर्सेज कहाँ से जनरेट करेंगे, हमने अपने मकासद कैसे पूरे करने हैं। तो चाहे वो इंडिविजुअल प्लान हो या ऑर्गेनाइजेशनल हो या नेशनल लेवल पर हो या ग्लोबल लेवल पर हो, तो उसका जो एक लॉजिकल सीक्वेंस है वो तकरीबन एक सा ही होता है।
तो हम यहाँ पर अब जो बात करने चले हैं वो ये है कि वो लॉजिकल सीक्वेंस जो है एक मंसूबा बनाने का वो क्या है। इसमें जो पहली चीज़ है वो जो हम देख रहे हैं planning प्रोसेस में, द नीड फॉर planning. तो पहला स्टेप क्या है? द नीड फॉर planning. क्या ज़रूरत है मंसूबा बनाने की? कई लोग इस, कई टेक्स्ट बुक्स जो हैं और कई आप किताबें अगर देखें तो वो इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करती हैं कि प्रॉब्लम से शुरू करते हैं कि आ, कोई प्रॉब्लम है तो उसको हम रिज़ॉल्व करने के लिए, कोई मसला है उसको हल करने के लिए भी हम प्लान करते हैं। तो मुख्तलिफ़ किताबों में मुख्तलिफ़ तरीके से इस चीज़ को बयान किया है, लेकिन जनरली जो हम स्टेप पहला कदम होता है planning प्रोसेस का वो ये है कि there is a need for planning. दूसरी जो चीज़ है डिटर्मिनिंग दी objectives, यानी दूसरा हम कहते हैं कि मकासिद क्या हैं जिनके लिए हमने एक मंसूबा बनाना है, हम क्या मकसद हासिल करना चाहते हैं। तो मुख्तलिफ़ अदारों के मुख्तलिफ़ मकासिद होंगे और उसके लिए वो उसके मुताबिक प्लान बनाएंगे। तीसरी चीज़ जो आती है वो है फोरकास्टिंग फॉर द फ्यूचर। मैंने आपसे कहा था कि जो planning है वो मुस्तकबिल के लिए है और मुस्तकबिल जो है वो आम तौर पे अननोन होता है, इट इज़ नॉट नोन। और कोशिश ये होती है कि वो जो अननोन फ्यूचर है उसको नोन बनाया जाए, यानी हम उसके बारे में प्रोजेक्ट करते हैं या फोरकास्ट करते हैं कि आने वाले वाक़यात जो हैं वो ये होंगे। और हमारी फोरकास्ट जो है वो किस बुनियाद पर होती है? हमारी फोरकास्ट की बुनियाद जो होती है वो प्रेजेंट, यानी जब जहाँ पर हम मौजूद हैं, या माजी। सो पास्ट और प्रेजेंट को लेकर हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट करते हैं और फ्यूचर के बारे में हम कुछ एजम्पशंस जो हैं वो बनाते हैं, यानी हम कुछ एजम्पशंस को हम यूँ कह लीजिए कि हम कुछ फ्यूचर के बारे में तसव्वुर या ख़यालात हमारे होते हैं कि अगर आज ऐसा है तो कल ऐसा होगा। फिर जो हम चीज़ जिस चीज़ का तअय्युन करते हैं वो है ऑल्टरनेटिव्स, के जो हमारे मकासिद हैं और जिनको हम मुस्तकबिल में मुस्तकबिल में हासिल करना चाहते हैं उनको उनके लिए हमारे पास क्या ऑल्टरनेटिव्स हैं, क्या मुख्तलिफ जो है सूरतें मौजूद हैं हमारे पास जिन पे हम चल के अपनी मंजिल की तरफ पहुंच पाएंगे। पांचवी चीज़ है कि हम हर जो मकसद है उसको एवेल्युएट करते हैं, यानी उसको हम एनालाइज करते हैं और हम ये फैसला हमने करना होता है कि इसमें से हम कौन सा रास्ता अख्तियार करेंगे जो हमें इन मोस्ट एफिशिएंट वे हमें अपनी मंजिल की तरफ या अपने मकसद की तरफ ले जाए, यानी selecting a course of action. और सातवां, हम पिछले लेक्चर में भी इसकी बात की थी कि इम्प्लीमेंटिंग द प्लान, और आठवां है रिवाइजिंग द प्लान कि अगर कोई उसमें तब्दीली आती है, जिस तरह से हमने फ्यूचर के बारे में सोचा था अगर वो उस तरह से नहीं है और उसमें तब्दीली है तो हम अपनी plans को रिवाइज करेंगे in the light of new changes. तो अब हम इन तमाम चीज़ों को ज़रा डिटेल में देखते हैं planning प्रोसेस को। तो पहला जो हमने कहा था the need for planning. The need for planning, this precedes planning and starts with either solving problem or to attain some objectives. Organizations have need for planning to use scarce resources efficiently and make best use of opportunities and prepare for threats. तो organizations जो हैं, जो इस चीज़ को अगर हम फर्दर एक्सप्लेन करें, ये जो नीड फॉर planning है ये सबसे it precedes planning. Precedes planning mean planning शुरू करने से पहला जो स्टेप है कि हम ये आइडेंटिफाई करें और हमें इस बात का पता हो कि वाकई planning की ज़रूरत है। और ये ज़रूरत का तयन हम उस वक्त लगा सकते हैं जब हम ये महसूस करें कि अदारे को या तो कोई प्रॉब्लम है या अदारा जो है किसी बेहतर अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना चाहता है। तो इसकी मिसाल ये हो सकती है कि अगर मैं इसी की मिसाल लूँगी क्योंकि इसको समझना आसान है कि अगर लिटरेसी को यानी इलिटरेसी को, नाख्वानदगी को हम एक मसला समझते हैं मुल्क का, तो ये इसके लिए सवाल ये उठता है क्या इसके लिए मनसूबाबंदी की ज़रूरत है? क्या हमें ये ज़रूरत है कि हमारे मुल्क के ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो ख्वांदा हों, यानी पढ़े लिखे हों या लिटरेट हों? तो इसकी फिर इससे पहले कि हम प्लान करें तो हमें इस प्रॉब्लम से ये समझना होगा कि हाँ, इस प्रॉब्लम को, इस मसले को हल करने के लिए मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। So and we want to achieve certain literacy percentage, या हम एक हद तक अपनी जो तालीमी हैसियत है उसको ले जाना चाहते हैं। दूसरा जो है मकसद, जो दूसरा इसमें प्रोसेस है वो है डिटर्मिनिंग द objectives, यानी हम ये इसका तयन करें कि हम प्रॉब्लम हमने पहले में मिसाल दी तो हमने दूसरे में कहा कि हमारा मकसद क्या है, लिटरेसी हमारा मकसद है, तो उसको हम फर्दर आगे कैसे डिफाइन करेंगे।
The second step in planning process is establishing objectives for the organization and then for each subordinate within the organization. Objectives specify expected results and indicate end point of what is to be done. ये हमने पहले भी बात की थी और देखिए कि ये एक लॉजिकल प्रोसेस है प्लान का। हमने बात की थी कि objectives एक तरह की प्लान होते हैं और यहाँ पर हम objectives को जिस सेंस में इस्तेमाल कर रहे हैं वो मकसद की सेंस में इस्तेमाल कर रहे हैं जिसके लिए, जिसको हासिल करने के लिए हमें प्लान की ज़रूरत है। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा एलेबोरेट करूँगी इस पॉइंट को कि जो objectives होते हैं अदारे के और उसके मुख्तलिफ़ शोबों के, उनका भी डिफरेंट टाइम होराइज़न होता है। अगर हम अदारे के objectives की बात करेंगे तो उसका टाइम होराइज़न जो है वो ज़्यादा लंबा होगा। अगर हम शोबे की objectives की बात करेंगे तो उसका टाइम होराइज़न जो है वो कम होगा। अच्छा, अब इस पे आपको चंद एक मिसालें हैं जो हमने दी हैं कि objectives को हासिल करने के लिए सबसे पहले एक पूरा नेटवर्क ऑफ पॉलिसीज़ और प्रोसीजर्स और रूल्स मौजूद होना चाहिए। तो हम जो एग्जांपल्स दे रहे हैं वो अगेन हम एक वही जो शुरू में हमने दी थी लिटरेसी की, वही एग्जांपल है। तो example says that to increase literacy by 5% from the last year, ये हमने एक एग्जांपल दी है और ये हमने जो ऑब्जेक्टिव की एग्जांपल दी है वो यूँ समझिए कि एक ओवरऑल एग्जांपल है। अब मिसाल के तौर पे ये मैंने यही दी है कि इन्हीं objectives को अगर हम ब्रेक डाउन करें शोबे की लेवल पर, तो अगर मिनिस्ट्री, जस्ट एग्जांपल कि अगर मिनिस्ट्री है तालीम की और वो ये कहती है कि उन्होंने पिछले साल से इस साल पाँच फ़ीसद लिटरेसी लेवल को इंक्रीज़ करना है, तो फिर दूसरा जो अगर जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी, उसके objectives क्या हो सकते हैं, और उसकी मिसाल दी है to open schools in five villages of the province. अगर उन्होंने लिटरेसी एनहेंस करनी है तो ये हम दूसरी इसकी जो है वो ले सकते हैं, दूसरा उसका। और अगर हम प्राइवेट सेक्टर की मिसाल लें कि वो अगर अपने objectives उनके क्या हो सकते हैं, तो उनके objectives हो सकते हैं to increase profits by two percent. So ये मुख्तलिफ शोबे हो सकते हैं, मुख्तलिफ अदारे हो सकते हैं जिनके मुख्तलिफ objectives यानी मुख्तलिफ जो है मकासद होंगे और उन्हें ये तयन करना है, ये डिटर्मिन करना है कि उनके objectives क्या होंगे। तो पहला स्टेप हमने जो planning में दिया था वो ये था कि नीड फॉर planning होना चाहिए, और दूसरा जो स्टेप है planning का, जब हम प्लान कर रहे हैं तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि हमारे मकासद क्या हैं। क्लैरिटी ऑफ objectives और determining the objectives is very important. तीसरी चीज़ जो planning प्रोसेस में आती है वो फोरकास्टिंग। ये एक काफ़ी, अभी तो हम बात कर रहे हैं planning को अंडरस्टैंड करने के लिए, लेकिन जो फोरकास्टिंग है वो एक काफ़ी टेक्निकल डिसिप्लिन बन गया है। और फोरकास्टिंग जो जिस पे हम बेस करते हैं, जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन आज की और माजी की, यानी प्रेजेंट एंड येस्टरडेज इंफॉर्मेशन जो है वो हमारा बेसिस होता है for planning for the future और फॉर फोरकास्टिंग। तो इसमें जो हम बात देख रहे हैं वो कुछ इस तरह से है कि forecasting is based on certain assumptions about the future in which the plan is to be carried out. The basis of forecasting is understanding of markets, what the markets are going to be like in future, what will be the prices of the products that uh, will be sold in the market, what will be the prices of the inputs uh, or resources to be used, what services will be needed in the future. और ये भी बहुत ज़रूरी है कि फ्यूचर के लिए फोरकास्ट करने के लिए ये इंफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है कि मालूम हो कि पॉपुलेशन में कितना इंक्रीज़ होगा, किस तरह से पॉपुलेशन बढ़ रही है, ताकि उससे ये अंदाज़ा लगाया जा सके कि जो आबादी में तब्दीली है, यानी कौन सा एज ग्रुप जो है वो आबादी का बढ़ रहा है, यंगर एज बढ़ रही है, और कौन सा एज ग्रुप जो है वो कम हो रहा है। इसके बहुत से इम्पैक्ट हैं फ्यूचर के लिए। ख़ास तौर पे अगर गवर्नमेंट ने पॉलिसीज़ को प्लान करना है तो उसके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आबादी में किस तरह की तब्दीली आ रही है। फिर ये जानना कि लोगों के टेक्नोलॉजिकल साइंस और टेक्नोलॉजी में क्या तब्दीली आ रही है, क्योंकि उसका भी बहुत असर अदारों पर होता है। तो ये चीज़ भी इसके बारे में प्रेडिक्ट करना, यानी फोरकास्ट करना, यानी एज्यूम करना कि कोई भी मुस्तकबिल में जो जिसके लिए planning की जा रही है या जिसके लिए पॉलिसी बनाई जा रही है, वो उस उस सेक्टर में या उस शोबे में तब्दीली क्या आ रही है। तो ये बेशुमार से सवालात हैं जो कि किसी भी फोरकास्टिंग में बहुत ज़रूरी हैं और बहुत अहम हैं, क्योंकि जब हम फोरकास्ट करते हैं या इसको उसको हम फोरकास्ट करते हैं ऑन दी एग्जिस्टिंग डेटा, तो ये इंफॉर्मेशन हमारे पास कहाँ से आती है जिसके बुनियाद पर हम पॉलिसीज़ के बारे में या plans के बारे में फोरकास्ट करते हैं। तो गवर्नमेंट जो है वही एक बहुत अहम सोर्स होती है इंफॉर्मेशन की, क्योंकि ये हुकूमती अदारे ही हैं जो हर वक्त बहुत सी इंफॉर्मेशन या मालूमात जो है उसको इकट्ठा करते हैं। और ये मालूमात जो है ये न्यूमेरिकल मालूमात भी होती है और ये मालूमात जो है दूसरी तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो भी होती है, यानी क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन भी होती है और क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन भी होती है। तो ये किस तरह की रिपोर्ट्स हैं, ये मैं चंद एक रिपोर्ट्स को आपके सामने साइट किया है कि हर साल हुकूमत पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे ऑफ शाया करती है। इसमें पाकिस्तान के बारे में बहुत इंफॉर्मेशन होती है, हर सेक्टर के बारे में इंफॉर्मेशन होती है। मोटे मोटे में आपको जो है मेजर या मेन जो शोबे हैं जिसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है वो है तालीमी शोबा, लेबर के बारे में, एम्प्लॉयमेंट के बारे में, सेहत के बारे में इंफॉर्मेशन है, Budget में गवर्नमेंट की कितनी रिसोर्सेज हैं। तो अगर आपकी नज़र से ये डॉक्यूमेंट गुज़रे तो इसमें आपको पाकिस्तान की, और ये सालाना डॉक्यूमेंट छपता है और इसमें आपको बहुत सी इंफॉर्मेशन जो है वो मिलती है। तो जब से पाकिस्तान बना है ये इकोनॉमिक सर्वे जो है वो छप रहा है, तो जब से लेके आज तक की इंफॉर्मेशन अगर आप लाइब्रेरीज विज़िट करें तो आपको ये डॉक्यूमेंट ज़रूर वहाँ पे मिलेगा और बहुत सी आपको इससे इंफॉर्मेशन जो है वो हासिल हो सकती है। इसी तरह से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, उसकी रिपोर्ट हर साल शाया होती है। अगर आपके पास इंटरनेट की फैसिलिटी है तो इंटरनेट पे ये रिपोर्ट अवेलेबल होती है, इकोनॉमिक सर्वे भी अवेलेबल होता है। इसी तरह से फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स है जो मुख्तलिफ़ किस्म के सेंसस यानी शुमारियात जो है वो पाकिस्तान के बारे में इकट्ठा करता है और इसमें भी बहुत सी इंफॉर्मेशन होती है। हमारा लेबर सर्वे होता है, अगेन बहुत सी इंफॉर्मेशन अब आजकल जो है इंटरनेट पे और इनकी वेबसाइट्स हैं वहाँ से मिलती हैं। ये बुनियाद होते हैं ये डॉक्यूमेंट्स और जो लोग रिसर्चर्स होते हैं वो इन डॉक्यूमेंट्स को इस्तेमाल करते हैं और इससे फ्यूचर के बारे में फोरकास्ट करते हैं कि क्या तब्दीली जो है वो मुमकिन है। माजी की तब्दीलियों को देखते हुए मुस्तकबिल की तब्दीलियाँ जो हैं वो फोरकास्ट की जाती हैं। तो ये हमारा तीसरा स्टेप था इसमें फोरकास्टिंग जो है। चौथा जो है स्टेप Planning का, Planning प्रोसेस का, वो है डिटर्मिनिंग दी ऑल्टरनेटिव्स कि एक अगर हमने ऑब्जेक्टिव का तयन किया है कि हम लिटरेसी की बात कर रहे थे कि अगर लिटरेसी हमारा मकसद है तो अब हमारे पास क्या मुख्तलिफ ऑल्टरनेटिव्स हैं, यानी कौन से मुख्तलिफ रास्ते हैं जो हमें मंजिल की तरफ ले जा सकते हैं या हम अपना मकसद हासिल कर सकते हैं। So this involves examining alternative course of action. There would hardly be a plan for which alternatives do not exist.
And again example is what are the alternatives to increase literacy. अब हम यहाँ जो मिसाल दे रहे हैं उसी को मैं इसलिए आगे चला रही हूँ कि अब आपको उससे ज़्यादा वजाहत हासिल होगी। तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका कोई एक ही रास्ता हो, ऑल्टरनेटिव हो, उसके मुख्तलिफ जो हैं ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं। यानी मकसद हासिल करने के लिए अगर आप कहते हैं कि आपने डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर बनने के लिए या आपने किसी भी प्रोफेशन में जाना है तो आपके पास मुख्तलिफ रास्ते क्या हैं उस अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए। Of course you will have to work hard और to go to to become a doctor. और डॉक्टर बनने के लिए आप ये भी आपके पास चॉइसेस हैं कि आप किस मेडिकल कॉलेज में जाना चाहते हैं। अब कोशिश तो ये होती है कि जो नज़दीक तरीन घर के हो कॉलेज, आप उस कॉलेज में जाना चाहेंगे, लेकिन बिलफ़र्ज़ कि वहाँ आपको दाखिला नहीं मिलता तो फिर आपकी चॉइस दूसरी होगी, तीसरी होगी, या whatever wherever you get admission. So आपके पास डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स हैं जो आपको एक ही रास्ते की तरफ ले जाते हैं, यानी आपको डॉक्टर बनने की तरफ ले जाते हैं। तो यहाँ पर जो ऑल्टरनेटिव हमने क्वेश्चन रेज किया है कि लिटरेसी के लिए हमारे पास कौन से ऑल्टरनेटिव्स हैं, तो हमारे पास तीन ऑल्टरनेटिव्स जो हैं वो हमें नज़र आ रहे हैं। पहला ऑल्टरनेटिव है टू ओपन न्यू स्कूल्स। अगर हमने लिटरेसी जो है बढ़ानी है तो हमारे पास एक चॉइस, यानी हुकूमत के पास एक चॉइस ये है कि वो नए स्कूल खोले। दूसरी चॉइस या दूसरा ऑल्टरनेटिव क्या है, to have more shifts in the existing school. ख्वांदगी बढ़ानी है तो आपके पास अगर इतने वसाइल नहीं हैं कि आप मज़ीद स्कूल खोल सकें तो आपके पास जो मौजूदा स्कूल हैं उनमें आप शिफ्ट्स शुरू कर दें। यानी अगर आठ से एक बजे तक एक शिफ्ट है तो फिर आप दो बजे के बाद दूसरी शिफ्ट जो है वो शुरू कर दें। अब तीसरा ऑल्टरनेटिव हमारे पास क्या है, मकसद वही है। दूसरा कोर्स, तीसरा कोर्स ऑफ एक्शन क्या है कि हम प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज करें कि वो ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल खोले। अब आप देखिए कि एक ही मकसद को एक ए, हासिल करने के लिए ये हमने सिर्फ तीन रास्ते जो है वो बताए हैं यहाँ पर। हो सकता है कि इस इसके अलावा भी हों, लेकिन just to confine ourself कि कोई भी अगर मकसद है उसके बहुत से ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं। तो प्लान बनाने में ये ज़रूरी है कि जब आप objectives डिटरमिन कर लें तो आप फिर देखिए कि कौन से ऑल्टरनेटिव्स हैं जो आपके पास मौजूद हैं उस मकसद को हासिल करने के लिए। अब इसमें पांचवी चीज़ जो प्रोसेस में आती है वो है एवेल्युएटिंग ईच ऑल्टरनेटिव। एवेल्युएशन का क्या मतलब है? एवेल्युएशन का मतलब है कि आप ये देखें कि हर ऑल्टरनेटिव की कॉस्ट क्या है।
कितना इसके ऊपर अखराजात कितने आएंगे, कितना खर्चा आएगा, और इसके बरक्स उसके बेनिफिट्स क्या हैं, कितने फ़वाइद जो हैं वो आपको हासिल होंगे। अब देखिए कि ये चीज़ अगर हम अपने पिछले ऑल्टरनेटिव्स को देखें कि ये जो हमारे पास ईच ऑल्टरनेटिव इज़ एवेल्युएटेड और examined in terms of costs and benefits. One course of action may have large investment and little benefits in the short run. एक course of action यानी एक ऐसा रास्ता हो सकता है जिसमें शुरू में आपको बहुत ज़्यादा जो है पैसा लगाना पड़े, इन्वेस्टमेंट करना पड़े, लेकिन शॉर्ट रन में उसके जो फ़ायदे हैं वो इतने ज़्यादा ना हों। और ये भी मुमकिन है कि there are alternatives which are risky, जिनमें रिस्क बहुत हाई है लेकिन उन उसमें बेनिफिट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। यही मिसाल उन्हीं हम ती, तीन मिसालें हमने ली हैं, और अगर इन मिसालों को हम इस पैराए में देखें और सोचें कि हर एक में कॉस्ट कितनी आती है और उसके बेनिफिट्स कितने हैं, तो हम ऐसे ही हाइपोथेटिकल एनालिसिस करते हैं टू ओपन न्यू स्कूल। अगर हम ये कहें कि नए स्कूल हम खोलते हैं तो नए स्कूल खोलने के लिए आपको Budget में ज़्यादा पैसे चाहिए। अगर आपने एग्जिस्टिंग स्कूल में शिफ्ट शुरू करनी है तो फिर आपको उसके लिए इतने ज़्यादा रकम नहीं चाहिए होगी, इन्वेस्टमेंट इतनी लार्ज नहीं होगी, लेकिन उसके जो रिटर्न्स हैं वो उतने ही होंगे और हो सकता है कि ज़्यादा हों। और तीसरी चीज़ जो इसमें है वो है to ask the private sector to open new school. इसमें हुकूमत को अपने पास से बिल्कुल भी पैसे शायद खर्च करने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वो सिर्फ इनकरेज करे प्राइवेट सेक्टर को कि वो इन्वेस्ट करे स्कूल्स में और नए स्कूल खोले। लेकिन जब हम ऑल्टरनेटिव्स की एवेल्युएट करते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमने इसमें बहुत से मकासद, यानी अगर टोटली गवर्नमेंट अपनी ज़िम्मेदारी से हट के कहे कि हम ये सारा काम प्राइवेट निजी शोबे को दे देते हैं, तो इसमें ऐन मुमकिन है कि प्राइवेट सेक्टर का जो मकसद है वो प्रॉफिट हो। तो ये बहुत सी चीज़ें जो हैं प्लान करते हुए इन चीज़ों को देखना पड़ता है। अब जब ये हमने बात की कि इस इस course of action में से सिर्फ हम एक को पिक करेंगे, we select one course of action. So at this point the decision has to be taken to adopt an alternative. The choice could be to pick one or more than one alternatives depending on the emphasis on objectives to be achieved and the cost. At this stage, the plans are made part of budget and budgets become means of tying up different plans. Now, what we are saying here is that हमें एक कोर्स ऑफ एक्शन या एक रास्ता जो है उसको पिक करना है। अब एक रास्ता जो है पिक करना है या हम एक से ज़्यादा रास्ते भी पिक कर सकते हैं। अब अगेन वही मिसाल जो हमने दी कि क्या हुकूमत जो है वो नए स्कूल खोलेगी या एग्जिस्टिंग स्कूल्स जो हैं उसमें शिफ्ट जो है वो शुरू कर दे। अगर तो मकसद इतना अहम है कि ज़रूरत है इस बात की कि नए स्कूल भी खोले जाएं और जो एग्जिस्टिंग स्कूल्स हैं उनको बेहतर तौर पे इस्तेमाल किया जाए, यानी अगर वो अंडर यूटिलाइज्ड हैं तो उनको पूरी तरह से इस्तेमाल में लाया जाए। अगर मकसद बहुत अहम है तो हो ऐन मुमकिन है कि हुकूमत ये दोनों ऑल्टरनेटिव्स जो है उनको पिक कर ले और इन दोनों के ऊपर काम शुरू कर दे। ये डिपेंड करता है कि आपके पास वसाइल कितने हैं, आपके मकसद की अहमियत कितनी है, आप उसको कितना एम्फसाइज कर रहे हैं। ये तमाम चीज़ें इस चीज़ को के, के ऊपर ये डिटरमिन करेंगी either we pick one alternative or we pick more than one alternative. अब सातवीं जो इसमें चीज़ है वो प्लान को इम्प्लीमेंट करना है और ये planning प्रोसेस का हिस्सा है। और ये बात हमने पिछले लेक्चर में भी कही थी कि जो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द प्लान है, प्लान का बना लेना तो एक शायद बहुत इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है, लेकिन प्लान को इम्प्लीमेंट करना यानी उसको अमली जामा पहनाना जो है वो बहुत ही एक अहम चीज़ है, क्योंकि उसके लिए भी आपको ना सिर्फ वसाइल चाहिए होते हैं, उसके लिए वक्त भी एक अहम रिसोर्स है, है और वक्त चाहिए और लोग चाहिए और आपको सिस्टम्स डेवलप करने पड़ते हैं किसी प्लान को उस अंदाज में इम्प्लीमेंट करने के लिए जिससे आपके मकसद उसी तरह से हासिल हों जिस तरह से आपने प्लान को जो है बनाया है या फॉर्मुलेट किया है। यहाँ पे ये एक बात मैं आपको बताती चलूँ कि पाकिस्तान में जो हंड्रेड परसेंट लिटरेसी का एम है या ऑब्जेक्टिव है वो बहुत पुराना है। तकरीबन जब से पाकिस्तान बना ये हमारा मकसद रहा कि हमने अपने मुल्क में ख्वांदगी जो है वो सौ फ़ीसद करनी है और इसके लिए plans भी बने, बहुत से plans बने, लेकिन इसमें जो कमज़ोर इसका एरिया था वो उसका एरिया था इम्प्लीमेंटेशन, कि इस प्लान को हमने बना तो लिया लेकिन इम्प्लीमेंट करने में इस, इस हम उस तरह से साबित कदम ना रहे। और इस इम्प्लीमेंटेशन में जो सबसे बड़ी चीज़ थी जो खामी रह गई थी वो थी कि कंसिस्टेंसी नहीं थी।
और कमिटमेंट नहीं थी। ये चीज़ हम आगे चल के देखेंगे कि प्लान के फंडामेंटल जो प्रिंसिपल्स हैं वो क्या होते हैं। अगर किसी प्लान को वाकई ही इम्प्लीमेंट करना है और उसको उसके मकसद की तरफ पहुंचाना है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए और उसमें अगर और उसमें कंसिस्टेंसी जो है वो होनी चाहिए। अगर हमारी प्लान जो है वो अपने डिज़ायर्ड objectives जो है उसको हासिल नहीं कर पाती, यानी जिस मकसद के लिए वो प्लान बनी है वो मकसद पूरा नहीं होता, तो उसका मतलब ये है कि या तो प्लान को रिवाइज़ करने की ज़रूरत है, आपको देखें कि कहाँ पे कमी रह गई है, कहाँ पे खामी रह गई है और उस प्लान को आप रिवाइज़ करें। Revision of a plan needs to be revised because when it is implemented, many unanticipated things happen. बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि हमने पहले से सोची नहीं होती, उनका होना ऐन मुमकिन है, क्योंकि प्लान हम मुस्तकबिल के लिए जो है वो तैयार करते हैं। The prices of input may change, qualified people may not be available. So इस सूरत में हमें प्लान को रिवाइज करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर प्लान को आप शेल्फ कर दें और उसको इम्प्लीमेंट ना करें तो तब भी उसको रिवाइज़ करने की ज़रूरत है कि अगर आप उस उसी प्लान को दोबारा आपने इम्प्लीमेंट करना है तो फिर आपके लिए ये ज़रूरी है कि नई अजम्पशंस के साथ जो उसमें वक्त के साथ तब्दीलियाँ आई उस प्लान को आप रिवाइज़ करें। अब ये हमने आठ जो हैं स्टेप्स planning प्रोसेस के डिस्कस किए हैं। जनरली आप, जैसे मैंने शुरू में कहा, चाहे प्लान आपका पर्सनल लेवल का प्लान हो, नेशनल लेवल का प्लान हो, प्रोविंशियल लेवल का, ऑर्गेनाइजेशनल लेवल का, आम तौर पे ये जो आठ स्टेप्स हैं इनको हम फॉलो करते हैं किसी भी planning प्रोसेस में। जो बात हम यहाँ पे कहना चाह रहे हैं वो ये है कि प्लान जो है वो एक रैशनल प्रोसेस है। Rational process means it's a logical way of thinking and of taking steps which make our which make the achievement of objectives possible. अब ये ग्राफिकली हम इस बात को जो है इलस्ट्रेट करें थ्रू ए ग्राफ। अगर आप इस ग्राफ को देखें तो इस ग्राफ में आपको एक वर्टिकल एक्सिस के ऊपर प्रोग्रेस नज़र आ रही है, यानी प्रोग्रेस का से यहाँ मतलब है कि जो गोल्स आपने अचीव करने हैं in future point in time, और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे आपको टाइम फ्रेम जो है वो नज़र आ रहा है।
अब इसमें आप ये देखें कि जो point X to point Y है वो पॉइंट X से लेके पॉइंट Y हमारे, यानी पॉइंट X से हमने शुरू करना है और पॉइंट Y पे पहुंचना है। और हमारा जो टाइम फ्रेम है वो टी नॉट, यानी टी नॉट जो आपको हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे नज़र आ रहा है वो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है प्लान का। जो हमारा टी एन पॉइंट है वो है हमारे वाई को पे, वाई को शो कर रहा है, यानी वाई जो हमारी डेस्टिनेशन है उस पे हमने पहुंचना है। अब आप देख रहे हैं कि इस स्लाइड में हमने बता दिया कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सिस पे क्या-क्या चीज़ें हैं, लेकिन ये जो एरोज आपको नज़र आ रहे हैं on both the side of the main arrow X Y arrow के दोनों साइडों पे, वो असल में हमारी हैं एजम्पशंस, एजम्पशंस अबाउट फ्यूचर। आप देखें कि प्लान का जो स्टार्टिंग पॉइंट है टी नॉट है और पहुंचना हमने वाई पर है, यानी टी एन पर पहुंचना है। तो जो बीच में हमने एजम्पशंस अबाउट फ्यूचर की हैं कि इसमें फ्यूचर में ये ये तब्दीलियां आएंगी। मिसाल के तौर पे मैंने आपको कहा था कि टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ सकते हैं या इसमें पॉपुलेशन चेंजेस आ सकते हैं, इकॉनमी जो है वो चेंज हो सकती है, ये भी मुमकिन है कि कुछ इंटरनेशनल चेंजेस जो हैं वो भी आ जाएं। तो हम इस चीज़ को भी आ, सामने रखते हुए हमने सारी एजम्पशंस की हैं और ये एजम्पशंस जो हैं ये हम एरो से शो कर रहे हैं। अब ये मुमकिन है कि जो चीज़ें हमने एज्यूम की हैं कि फ्यूचर में होंगी और उसके मुताबिक हमने प्लान किया है, ये मुमकिन है कि बिल्कुल उस तरह से तब्दीली ना आए। हो सकता है कि कोई ऐसी अचानक तब्दीली आ जाए जो हमने अपनी एजम्पशंस में शामिल ना की हो, राइट। तो उससे ये मुमकिन है कि हमारी प्लान का जो टाइम हमने मुकर्रर किया जिसमें हम अचीव करेंगे अपनी प्लान को, तो उसमें कोई थोड़ी सी कमी आ जाए। तो ये जो ग्राफ है ये शो कर रहा है कि किस तरह से हम planning प्रोसेस जो है, जो तमाम बातें हमने की, वो इस तमाम बातों को हमने यकजा करके इस ग्राफ से शो किया है कि जब हम प्लान करते हैं किसी चीज़ को, हम प्लान करते हैं जिस पॉइंट से हमने अपनी प्लान को शुरू करना है, यानी टी नॉट से अगर हमने प्लान को शुरू करना है तो हम उससे पहले से planning करेंगे, यानी हम ज़रा उससे पीछे जाएंगे। हम ग्राफ में शो कर रहे हैं कि हम टी माइनस एन से शुरू करेंगे, तो टी माइनस एन और point, the region between T minus N and T naught is the time period जो हम प्लान में शामिल नहीं कर रहे, बट हम उसमें एनालिसिस कर रहे हैं कि हमारा फ्यूचर जो है वो क्या होगा, हम उसके बारे में फोरकास्ट कर रहे हैं टी माइनस एन से लेके टी, टी नॉट की इंफॉर्मेशन लेकर प्रोजेक्ट कर रहे हैं फ्यूचर में कि फ्यूचर में हम इस तरह से अपनी objectives को हासिल करेंगे।
तो ये हमें शो करता है कि हमारा जो एक planning प्रोसेस है वो एक सिस्टमैटिक, लॉजिकल और एक रैशनल प्रोसेस है, planning का जो प्रोसेस है। अब ये स्लाइड जो है उसी को जो मैंने एक्सप्लेन किया है, इसको सिर्फ वर्बली इसको आपके लिए बता दिया है कि किस तरह से planning प्रोसेस जो है उसको जो ग्राफ में पॉइंट्स किए गए हैं, स्लाइड जो है वो आपको बता रही है। अब ये बहुत अहम चीज़ है द प्रिंसिपल्स ऑफ प्लान, कि कौन से बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं प्लान को इम्प्लीमेंट करने के लिए और प्लान को अपना मकसद हासिल करने के लिए। तो पहला प्रिंसिपल जो इसमें है वो है principle of time horizon. Time horizon कि हमने कितने अरसे के लिए प्लान करना है, हमारी प्लान लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। शॉर्ट टर्म प्लान है हमारी वो एक दिन की भी हो सकती है और एक हफ्ते की भी हो सकती है और महीने की, साल की और बहुत से सालों की। अगर बहुत आम तौर पे शॉर्ट टर्म plans जो हैं वो उनको कहा जाता है वो फाइव इयर्स की प्लान को two to five years is a short term plan, क्योंकि टू टू फाइव इयर्स में हम फ्यूचर को आसानी से निस्बतन आसानी से देख सकते हैं। और जितना टाइम होराइजन ज़्यादा होता हो, होता है उतना ही हमारा जो फ्यूचर है वो हमारे लिए ब्लर्ड हो जाता है, उसके उसको हम उतनी आसानी से नहीं देख सकते। पहला जो बुनियादी प्रिंसिपल है हमें जानना ज़रूरी है कि हम प्लान जो है वो किस अरसे के लिए बना रहे हैं। दूसरी चीज़ है प्लान में, उसको कहते हैं commitment principle. Logical planning encompasses a future period of time necessary to fulfill series of action, the commitment decisions made today. ये बात इस तरह से है कि जो फैसला हमने आज किया है, यानी जो कमिटमेंट हमने आज की है, फैसला एक किस्म की कमिटमेंट होती है और हम जब Decision Making की बात करेंगे तो इस चीज़ को ज़रा एम्फसाइज करें। तो कमिटमेंट फैसला हम आज करते हैं वो हमारी कमिटमेंट है कल के लिए, और अगर हम आज कमिट नहीं करते हैं और उसको फ्यूचर कायम नहीं रहते उस पर, तो हम प्लान को का ये प्लान के प्रिंसिपल की वायलेशन है। यानी प्लान बना लेना ही ज़रूरी नहीं, उस पर कमिट रहना भी एक अहम उसका एस्पेक्ट है। तीसरी चीज़ है coordination of short term plan and long term plan. अब अगर हमारी plans एक बारे में कुछ plans ऐसी हैं जो तवील अरसे के लिए उसका होराइजन टाइम फ्रेम ज़्यादा है।
कुछ plans वो ऐसी होंगी जो कि शॉर्ट टर्म की plans हैं। अब अगर शॉर्ट टर्म की plans जो एक साल की या दो से पाँच साल की plans हैं, वो दस से पंद्रह साल की plans कोऑर्डिनेट नहीं कर रही, उनमें हम आहंगी नहीं है, तो प्लान का मुस्तकबिल में इम्प्लीमेंट होना और अपने मकासिद हासिल करना आ, मुश्किल ही नहीं, तकरीबन नामुमकिन है। तो जो शॉर्ट टर्म plans हैं उनको they should feed into long term plans and there should be proper coordination of long term and short term plan. तो तीन हमने बुनियादी प्रिंसिपल्स की बात की plans की। पहला प्रिंसिपल ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा टाइम होराइजन जो है प्लान का वो क्या है। दूसरी चीज़ जो है वो हमारी कमिटमेंट प्लान होनी चाहिए। अगर हमने आज फैसला किया है कि ये प्लान हम इम्प्लीमेंट करेंगे तो the managers in the organization must stay committed to it to achieve the long term goals. और तीसरी अहम चीज़ है कि कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए plans में, ये नहीं कि डाइवर्जेंट plans हों। डाइवर्जेंट का मतलब है कि उनमें हम आहंगी और रब्त ना हो और वो लॉन्ग टर्म plans के साथ शॉर्ट टर्म plans जो हैं आपस में कोई कोऑर्डिनेशन ना रखती हों, कोई आपस में हम हम आहंगी ना रखती हों। तो ये तीन अहम बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं जो कि plans की को अपने गोल्स, objectives अचीव करने के लिए ज़रूरी है। ये आपके सामने एक ओवरऑल एक अगेन ग्राफिकली इन चीज़ों को प्रेजेंट किया है कि जो plans हैं वो मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ plans की हम बात की थी और ये हमने बात की। अब ये इस फिगर में ये देख रहे हैं, it is showing the hierarchy of objectives जो ऑर्गेनाइजेशंस में होते हैं और इनका आपस में क्या लिंक है और कौन से objectives किस लेवल पे बनते हैं। जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं कि ये Organization के डिफरेंट ये Organization के डिफरेंट लेवल जो हैं इस पिरामिड में शो किए हैं और जैसे आप देख रहे हैं कि सोशल इकोनॉमिक पर्पस है जो कि मिशन ऑफ दी, हमने शुरू में बात की थी कि मिशन पर्पस होता है एक अदारे का, वो एक किस्म की प्लान होती है। तो ये शो कर रहा है कि इसको कौन बनाता है और आप देख रहे हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और टॉप मैनेजमेंट जो है ये दोनों मिल के पार्टली मिशन और पर्पस जिस मकसद के लिए ये अदारा है उसको बैठ के बनाते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि जो मिशन पर्पस है ये एक तरह की लॉन्ग टर्म plans हैं, क्योंकि जो मिशन और पर्पस है वो किसी भी Organization का एग्जिस्टेंस और वजह, उसके होने की वजह को बयान करता है। तो ये टॉप मैनेजमेंट और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं कह लें, वो इसको बनाते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं कि overall objectives of the organization, strategy आ जाती है और मोर स्पेसिफिक objectives जो हैं और निचली लेवल पे जो objectives हैं वो आ जाते हैं। उनको बनाने के लिए टॉप मैनेजमेंट और मिडिल मैनेजमेंट जो है ये दोनों मिल के इन objectives को बनाते हैं। अब आप देख रहे हैं के बाद कि डिविजनल लेवल पे, डिवीजन कह लें, डिपार्टमेंट लेवल और ब्रांच लेवल या यूनिट लेवल के objectives आ जाते हैं। यानी ये वो objectives हैं जो निचली सतह पर, किसी भी अदारे की निचली सतह पर होते हैं। तो इनको कौन बनाता है? ये मिड मैनेजमेंट और लोअर लेवल मैनेजमेंट जो है वो मिलकर बनाते हैं। और फिर इसके बाद आप देख रहे हैं कि इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव आ जाते हैं, इसमें इंडिविजुअल परफॉर्मेंस आ जाती है और पर्सनल objectives आ जाते हैं। यानी यहाँ पर जो पर्सनल आप एक हर जो एम्प्लॉई है वो यहाँ पर अपना काम, अपना जो जॉब है वो परफॉर्म कर रहा है, उसको मेजरमेंट के लिए उस जो है ऑब्जेक्टिव है वो बनाए जाते हैं। सो लो लेवल की मैनेजमेंट और मिडिल मैनेजमेंट की लेवल, मिडिल मैनेजमेंट के जो लोग हैं वो बनाते हैं। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बॉटम अप लिखा हुआ है, एक एरो निचले लेवल पर ऊपर लेवल पे जा रहा है और ये बॉटम अप यानी जब objectives किसी भी अदारे के बनते हैं, plans बनते हैं, तो ये दो तरीके होते हैं। एक बॉटम अप अप्रोच है जिसमें आप देखें ओवरलैप कर लें, top management, board of directors, top management, middle management, middle management, lower management, और फिर दूसरी तरफ से टॉप डाउन है। यानी ये एक ऐसी चीज़ है प्लान जो है objectives, ये बॉटम अप और टॉप डाउन आपस में ये मिल के बनाए जाते हैं और ये इसका रिलेशनशिप जो है इस डायग्राम शो हो रहा है। अब हम देखें कि हमने इस आज के लेक्चर से क्या कंक्लूड किया है और क्या क्या चीज़ें हमने डिस्कस की हैं। आज के लेक्चर में हमने तीन चीज़ें कंक्लूड की हैं। पहली चीज़ ये है कि जो planning है वो किसी भी मैनेजर का, चाहे वो टॉप लेवल पर हो, मिडिल लेवल पर या सुपरवाइजरी लेवल पर, एक बहुत अहम फंक्शन है। बग़ैर planning के, बग़ैर मनसूबाबंदी के कोई भी मैनेजर जो है वो अपने मकासिद अदारे के मकासद जो है वो हासिल नहीं कर सकता। अदारे के मकासद हो, उसके अपने डिवीज़न या डिपार्टमेंट के मकासद हों या ब्रांच या यूनिट के मकासद हों, और किसी कोई भी एक्टिविटी जो मैनेजरियल एक्टिविटी है उसके लिए Planning ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो आज हमने देखी वो ये समझने की कोशिश की कि Planning जो है वो एक लॉजिकल और एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, यानी एक रैशनल प्रोसेस है जो कि स्टेप वाइज मेथड है। अगर हम उसको सिस्टमेटिकली फॉलो करें और उसको हम इम्प्लीमेंट करें तो हम अपने मकासद में कामयाब हो सकते हैं। यहाँ ये मैं बात इस पे और ऐड करूँ कि अगरचे ये सिस्टमेटिक प्रोसेस है लेकिन ये लीनियर प्रोसेस नहीं है, बाज़ दफ़ा आपको एक स्टेप से दूसरे स्टेप वापस आना जाना पड़ता है। सो ये लॉजिकल है और सिस्टमेटिक है। तीसरी चीज़ जो हमने आज देखी और उसको समझा वो था कि प्रिंसिपल्स जो हैं Planning वो क्या हैं, और तीन अहम प्रिंसिपल्स की बात हमने की, टाइम होराइजन की बात की, कमिटमेंट की बात की, और हमने देखा कि कोऑर्डिनेशन जो है plans की बहुत अहम है। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की प्लान की कोऑर्डिनेशन जो है वो एक अहम एक्टिविटी है, उसके बगैर कोई भी इदारा जो है अपने मकासद हासिल कर सकता। आखिर में हमने से आखिर में हमने रिलेशनशिप देखा कि जो objectives मिशंस हैं और डिफरेंट लेवल पे बनती हैं ये objectives और स्ट्रेटेजिक plans का रिलेशनशिप है और कौन इनको बनाता है। तो उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर जो है वो पिछले लेक्चर और आज के लेक्चर को मिला के जो अपने Planning के बारे में concepts जो हैं और उसको अदारों में उसकी जो अहमियत है उसको आपने समझा होगा, और आप अपनी किताबें कंसल्ट करते रहिए, अखबार पढ़ते रहिए और डिक्शनरी ज़रूर कंसल्ट कीजिए। और इंशाअल्लाह I will see you next time. खुदा हाफिज़।